सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नई वीडियो में। बात करेंगे आज दो Stock की अच्छी अपॉर्चुनिटी है लॉन्ग टर्म के लिए। अभी थोड़ी सी करेक्शन आ रही है, यहां पर आपको ये बात समझनी है कि राइट लेवल पर अगर बाय करेंगे तो बहुत अच्छा वैल्यू बनेगा, पर अगर आप रॉन्ग लेवल पर बाय करेंगे तो हो सकता है थोड़े टाइम आप Stock में स्टक हो जाएं। तो इसलिए आपको ये चीज ध्यान रखनी है। हम दो Stock की बात करेंगे, Religare Enterprises के बारे में और साथ ही साथ में बात करेंगे Monte Carlo के बारे में। दोनों के बारे में दो एक्सक्लूसिव न्यूज है और साथ ही साथ में आपको बताएंगे क्या होंगे टेक्निकल एनालिसिस के माध्यम से अभी के लेवल जो आप बाय कर सकते हैं। अगर कुछ फंडामेंटल व्यू देखें तो मार्केट कैप की दृष्टि से Religare Enterprises 2600 करोड़ की company है। तो चैनल का नियम है, एक स्मॉल कैप में आप 2% से ज्यादा निवेश नहीं कर सकते हैं, तो मैक्सिमम आप अपने पोर्टफोलियो का 2% निवेश कीजिएगा इस Stock में। अगर Share देखे जाएं तो 14 लाख के आसपास Share हैंड एक्सचेंज होते हैं, जिसमें से करीब 8.5 लाख का यहां पर आपको डिलीवरी लिया जाता है। तो मोटा-मोटा अगर बात करें तो यहां पर 60% के आसपास की ट्रेडिंग की डिलीवरी होती है। तो अच्छा साइन है एक स्मॉल कैप में 60% की डिलीवरी जो होती है। अब एक चैलेंज है इस Stock में, प्रमोटर की होल्डिंग ना के बराबर है। यहां पर देखिए 0.3%, एफआईआई ने करीब करीब 17% की होल्डिंग रखी हुई है, डीआईआई ने 5% और पब्लिक ने, public is the owner of this company, 76% की होल्डिंग है Religare एंटरप्राइज में पब्लिक की यहां पर। तो एक रेड फ्लैग है, हमेशा ध्यान रखिए, प्रमोटर की होल्डिंग कम होने की वजह से हो सकता है Stock में थोड़ा सा मैनिपुलेशन ज्यादा रहे, चैलेंजेस ज्यादा रहे। कोविड का इंपैक्ट देखिए, एक तरह से देखा जाए तो पॉजिटिव है इस तरह की company को जो आपकी ब्रोकेज हाउसेज हैं। काफी सारे लोग यहां पर अभी कोविड के चलते हुए नए अकाउंट खुलवा रहे हैं, एक्टिव ट्रेडिंग कर रहे हैं, तो इन सब के चलते हुए ये मैक्रो कंडीशन पर ये पॉजिटिव है। तो लॉन्ग टर्म के लिए Religare एंटरप्राइज एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है Stock मार्केट में अगर आप निवेश करना चाहते हैं। दोस्तों, अगर Stock मार्केट में आपको पूरा एनालिसिस करके समझना है कि कैसे ट्रेडिंग की जाती है तो उसके लिए हमने एक फ्री वेबिनार अरेंज किया है। आप चाहें तो उसके लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, जिसमें आपको सिखाया जाएगा डे ट्रेडिंग की बारीकियां और बताया जाएगा कि आपको डे ट्रेडिंग से कैसे पैसे कमाए सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आपको मेल ड्रॉप करना है। 18 तारीख को वर्कशॉप है, फीस सिर्फ 900 रुपए एडमिनिस्ट्रेशन चार्जेस। पिछले हफ्ते एक दिन एक्सपायरी के दिन हमारे को 43,000 का प्रॉफिट हुआ और आज 13,000 का प्रॉफिट हुआ है एक्सपायरी के दिन। तो आपको समझना है, काफी टेक्निक्स होती हैं जो आपको सिखलाई जाएंगी, बताई जाएंगी कैसे करना है, आप उससे फिर अपनी ट्रेडिंग कर सकते हैं। चैनल का फाइव एफ एफ रूल हमेशा ध्यान रखिए, ये आपको वेल्थ को प्रोटेक्ट करेगा। और देखिए Religare को अगर हम बात करें ऑपरेशन से क्या कैश जनरेट हो पा रहा है, तो पिछले फाइनेंशियल ईयर में 253 करोड़ का कैश जनरेट हुआ था। उससे पहले दो कंसेक्यूटिवली नेगेटिव कैश फ्लो थे और फिर 300 और 200 के आसपास का कैश फ्लो जनरेट था। इस बार यहां पर एक्सपेक्टेशन है कि काफी अच्छा पॉजिटिव कैश फ्लो जनरेट होगा company की तरफ से।
अब देखिए यहाँ पर जो इनके सीईओ हैं, जो सीएफओ हैं, उनके तरफ से काफी सारे Share बेचे गए हैं। करीब करीब बीस हजार Share उन्होंने अपने एग्जिट कर लिए हैं। यहाँ से करीब 18 लाख के Share वैल्यू उन्होंने सेल कर दिया है पिछले तीन महीने के अंदर। तो आपको ये बात समझनी है, इनसाइडर्स जो लोग हैं इसमें company में, वो Share यहाँ से बेच रहे हैं। तो Religare Enterprises डिमांड अभी थोड़ी कम है, इसीलिए सप्लाई ज्यादा होने की वजह से यहाँ पे Stock थोड़ा सा नीचे की तरफ गिर रहा है। आइए चलकर जरा चार्ट पर देखते हैं। आज अगर सेंसेक्स को देखें तो आज वीकली एक्सपायरी थी, तो आज सॉरी वीकली एक्सपायरी के बाद फ्राइडे के दिन की लास्ट डे का डे था वीक का, तो काफी वॉलेटाइल था। मॉर्निंग में नीचे खुला, फिर ऊपर गया, फिर काफी कंसोलिडेशन नीचे गया और फिर जाकर बंद होकर 49,600 के आसपास ये बंद हुआ है। तो आज मार्केट में थोड़ा सा करेक्शन था 0.3% के आसपास। अगर हम Religare Enterprises की इंट्राडे की चार्ट देखें तो मॉर्निंग से ही प्रेशर का दबाव लग रहा था इसमें। देखिए ऊपर के लेवल पर सस्टेन नहीं कर पाया यहाँ पर, और जैसे ही इसने ये 107 का लेवल तोड़ा तो वो फिर उसके नीचे चलते हुए कंटिन्यूअसली नीचे गिरा और 100 के लेवल पर जाकर बंद हुआ है ये Stock. तो काफी गिरावट है, करीब करीब 7% से ज्यादा गिरावट आ चुकी है इस Stock में। अब देखिए दो दिन बुलिंजर बैंड के बाहर कैंडल चली जाती है तो आपको समझना है वहां पर खरीदना नहीं है, ये चीज आपको समझनी है। दोनों कैंडल, ये कैंडल बाहर बनी है तो यहां पर खरीदने का लेवल नहीं बनता है। 104 लेवल के ऊपर आपको नहीं खरीदना है Stock में एज पर बुलिंजर बैंड के प्रिंसिपल के। अब खरीदना कहां पर होगा, जनरली इसका ट्रेजेक्टरी अगर ऊपर को निकाला जाए और ये थोड़ा नीचे आए तो 95 के आसपास इन दोनों का संगम हो सकता है। तो ये एक सही लेवल होगा जो आप खरीद सकते हैं। अब अगर सुपर ट्रेंड के हिसाब से देखें तो सुपर ट्रेंड ने यहां पर थोड़ा सेल सिग्नल दिया है, जो सबसे पहला अच्छा सपोर्ट रहेगा इसका 86 के आसपास का रहेगा। ये एक अच्छा लेवल है, आपको अपने पोर्टफोलियो में यहां पर ऐड कीजिए। तो दोनों लेवल पर जो हमने बताए हैं उनको आप अपने पोर्टफोलियो और चार्ट पर मार्क करके रखिए और दोनों पर कैश प्रिजर्व करके रखिए। यहां पर अगर आप Religare Enterprises में निवेश करना चाहते हैं, ये एक अच्छा लेवल रहेगा जो आपको खरीदने के लिए सही है। अब दूसरा हम बात करेंगे Monte Carlo के बारे में। Monte Carlo मार्केट कैप की दृष्टि से एक Penny Stock है, 500 करोड़ से के आसपास company है, तो अगेन 2% से ज्यादा आप इसमें निवेश नहीं करेंगे। इसका डेली एवरेज करीब करीब 1 लाख का है और 46,000 इसमें से डिलीवरी होती है। तो यहां पर करीब करीब 50% के आसपास की डिलीवरी होती है ऑन एवरेज। तो ये एक अच्छी प्रयास है जिसके तरह से आप ये सारी डिटेल समझ सकते हैं। अगर प्रमोटर होल्डिंग देखा जाए तो 68% है और यहाँ पर पब्लिक की होल्डिंग 36% है, इसीलिए एक रेड फ्लैग है, ना डीआई की होल्डिंग है ना एफआईआई की होल्डिंग है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है जब आप Stock में निवेश करते हैं।
क्या चीज अच्छी हो रही है इनके लिए? देखिए क्वार्टर फोर का कंडीशंस काफी अच्छी हैं, लोग बाग शॉपिंग करने लगे हैं, तो यहाँ पर ये जाकर अपनी रिवेन्यूज को इंप्रूव कर पा रहे हैं। अब यहाँ पर नए सोर्स रिवेन्यू भी ले रहे हैं। नए सोर्स रिवेन्यू कैसे होते हैं? अलग-अलग डिजाइन, अलग-अलग अपॉर्चुनिटीज, अलग-अलग रीजन में ये लोग सेल करने की कोशिश कर रहे हैं अपने प्रोडक्ट्स को, जो कि एक बढ़िया प्रयास है इनका। लॉन्ग टर्म में इनको नए सोर्स ऑफ रिवेन्यू मिलेंगे, तो ये अच्छी एक्टिविटी बना के रखेंगे यहाँ पर, जो आपके लिए हमारे हिसाब से बढ़िया मोमेंटम रहेगा आपका Stock में। तो ये एक लॉन्ग टर्म के लिए ग्रोथ स्टोरी बनके आपको अच्छी लगेगी। अगर यहाँ पर हम कैश फ्लो देखें तो पिछले फाइनेंशियल में 31 करोड़ का नेगेटिव कैश फ्लो था, क्योंकि कोविड का इंपैक्ट आपको पता है इस बार ज्यादा रहेगा, और यहाँ पर उससे पहले 31 करोड़ का पॉजिटिव कैश फ्लो था। तो ये एक चैलेंज है जिसके लिए आपको समझना है कैश फ्लो यहाँ पर company पॉजिटिव कैश फ्लो नहीं जनरेट कर पा रही है। Please consult financial advisor, this is for education purpose only. और अगर हम यहाँ पर बात करें ग्रीड एंड फियर की, तो देखिए जब सब लोग ग्रीडी हो जाते हैं आपको वहां पर अपना पोर्टफोलियो से थोड़ा सा कैश निकाल लेना चाहिए, और साथ-साथ में जब सब फियरफुल हो जाएं तो आपको वहां पर अपना पोर्टफोलियो को थोड़ा सा वेटेज बढ़ाना है, क्योंकि जब अच्छे पैसे बनाए जाएंगे तो वो इसी तरह के एक्टिविटी पर ही बनेंगे जब आप राइट लेवल पर इनको खरीदेंगे और राइट लेवल पर अपना प्रॉफिट बुक भी करेंगे। अब अगर हम इनकी company की बात करें तो देखिए जो इनकी company के प्रमोटर्स हैं उन्होंने मिसेस ओसवाल जी, रितिका ओसवाल जी, इन्होंने करीब करीब यहाँ पर 10 लाख Share जो हैं खरीदे हैं पिछले 3 महीने में, जो कि एक बहुत पॉजिटिव मोमेंटम समझा जाता है। जब इनसाइडर्स company के खरीदते हैं Share तो वो अच्छी प्रयास रहेगा। तो 22% के आसपास उन्होंने अपनी होल्डिंग बढ़ा दी है। अब अगर company के हम रिवेन्यू की बात की जाए तो देखिए रिवेन्यू तो करीब करीब 6 बिलियन के आसपास है यहाँ पर, और इसके साथ में चलते हुए अगर हम बात करें तो 0.5 मिलियन के आसपास इनकी अर्निंग है। फ्री कैश फ्लो करीब 363 मिलियन के आसपास पर ईयर प्रोड्यूस करते हैं, और कैश फ्रॉम ऑपरेशन से 500 करोड़ के आसपास का, या 500 मिलियन के आसपास कैश फ्लो जनरेट होता है। तो ये एक ओवरऑल देखा जाए तो फंडामेंटली ठीक-ठीक company है, उस हिसाब से आपको लॉन्ग टर्म में ये अगर मल्टी बैगर बनता है तो आपके अच्छे रिटर्न मिलेंगे। ये एक काफी अच्छे कंसोलिडेशन फेज में चलने की कोशिश कर रहा है। इंटरनेशनल मार्केट का भी प्रेशर है, जिसकी वजह से आगे हो सकता है ये Stock थोड़ा सा कंसोलिडेशन के बाद अच्छे लेवल पर ऊपर बढ़ के काम करेगा। अब जरा अगर हम इसके चार्ट की बात करें तो देखिए चार्ट पर इसके सबसे पहले हम बताते हैं इंट्राडे का चार्ट। तो Monte Carlo का अगर हम चार्ट की बात करें तो सबसे पहले आज इसने काफी प्रेशर बनाया। सुबह से ही इसका मोमेंटम लग रहा था कि ऊपर नहीं जा सकता है। यहाँ देखिए खुला एक रेड कैंडल बनी थी सबसे पहली, और उसके बाद जैसे ही रेड कैंडल का लो तोड़ा तो और काफी तेजी से नीचे गया, फिर काफी कंसोलिडेशन किया, उसके बाद फिर बंद होते होते 238 पर जाकर बंद हुआ है। तो ये काफी हाई लेवल पर इसने लास्ट में गिरा है। अगेन अगर हम बात करें यहाँ पर बुलिंजर बैंड के बेसिस पर क्या पता लग रहा है, तो देखिए जब भी इस तरह की अप मूवमेंट आता है, बुलिंजर बैंड से बाहर कैंडल बन गई है, तो सबसे पहला रिएक्शन रहेगा आप उसको उस टाइम पर मत खरीदिए, ये आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा जिसके चलते हुए नीचे की तरफ को प्रयास रहेगा इसको जाने का। तो दोनों का अगर प्रोजेक्टाइल निकाला जाए तो यहाँ पर 228 के आसपास हो सकता है ये दोनों मिलने की कोशिश करें 228 से 226 के बीच में, जहाँ पर ये दोनों एक दूसरे को ज्वाइंट कर सकते हैं। सुपर ट्रेंड और आरएसआई का लेवल देखें तो आपको क्लियर पता लगेगा कि यहाँ पर 209 का एक बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, जो आप चाहें तो इस लेवल पर अपने अक्यूमुलेशन के लिए इसको रख सकते हैं। आरएसआई का लेवल यहाँ पर 70 के आसपास चला गया था, थोड़ा सा ओवरबोर्ड जोन में था, तो इसलिए यहाँ पर एक छोटा करेक्शन होने की उम्मीद है जो कि अभी यहाँ पर आ रहा है। इन लेवल पर इनको खरीदिए, और अगर आप हमारी मंथली फ्यूचर एंड ऑप्शन की सर्विस चाहते हैं तो हमें मेल ड्रॉप कीजिए, टेन थाउजेंड रुपीज फीस है। चार वीडियो प्रस्तुत है आपके लिए। जय हिंद, जय भारत, बाय।